व्हीटग्रास जूस यानी कि गेहूँ के जावरे से बने जूस को कुछ लोग संजीवनी भी कहते हैं। क्या है इसके फ़ायदे और गुण जिस वजह से ये संजीवनी कहलाता है, जाने के लिए इस वीडियो को आप सभी लोग लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आती हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अनुष्का और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ व्हीटग्रास जूस के फ़ायदे बताने वाली हूं। तो आज के इस वीडियो को आप सभी लोग लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आती हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो दोस्त, ये जो व्हीटग्रास जूस है इसे आप एनीमिया के लिए यूज़ कर सकते हैं। एनीमिया से बचाव के लिए व्हीटग्रास जूस फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। इससे संबंधित एक रिसर्च में जिक्र मिलता है कि पौष्टिक डाइट का सेवन न करने से एनीमिया होता है। ऐसे में व्हीट ग्रास में मौजूद minerals, vitamins, antioxidant, amino acid समेत कई सारे एंजाइम्स होते हैं जो कि आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होते हैं, फ़ायदेमंद होते हैं। तो अगर आपको एनीमिया है तो आपको इसको सेवन करना चाहिए। इसमें क्लोरोफिल भी होता है जो हीमोग्लोबिन से मिलता जुलता है, क्योंकि दोनों में ही केमोप्रोटीन होते हैं। इसी वजह से व्हीट ग्रास को ग्रीन ब्लड भी कहा जा सकता है। एक रिसर्च में ऐसा पाया गया है कि अगर आप 21 डेज़ तक, 21 दिनों तक ताज़ा व्हीट ग्रास जूस पीते हैं तो आपकी जो हीमोग्लोबिन है उसकी मात्रा बढ़ जाती है। ऐसे में एनीमिया की समस्या से जूझ रहे लोग व्हीट ग्रास का सेवन कर सकते हैं। सेकेंड is our मोटापा। वज़न कम करने के लिए भी व्हीट ग्रास जूस का आप उपयोग कर सकते हैं। छोटे स्तर पर किए गए क्लिनिकल ट्रायल में इसे मोटापा कम करने के लिए फ़ायदेमंद कहा गया है। एक अन्य शोध में कहा गया है कि यंग व्हीट ग्रास और अन्य क्लोरोफिल प्लांट वज़न कम करने में प्रभावी और सुरक्षित होते हैं। ऐसे में वज़न नियंत्रित करने में व्हीट ग्रास जूस लाभदायक आपके लिए साबित हो सकता है। तीसरा है कोलेस्ट्रॉल। जी हाँ दोस्तों, एक रिसर्च की माने तो व्हीट ग्रास में हाइपोपोरोपेडिल प्रभाव होता है जो कोलेस्ट्रॉल कम कर सकता है। शोध में बताया गया है कि उच्च कोलेस्ट्रॉल स्तर संबंधी समस्या यानी कि हाइपर कोलेस्ट्रोमिया से जूझ रहे लोगों को व्हीट ग्रास जूस देने के बाद मल के द्वारा अतिरिक्त कोलेस्ट्रॉल के बाहर निकलने में मदद मिलती है। एक अन्य अध्ययन के अनुसार इसमें कोलेस्ट्रॉल आपका आसानी से कम कर सकता है। चौथा है सूजन की कमी। सूजन कम करने के तरीके में एक व्हीट ग्रास जूस भी है। ऐसा बताया जाता है कि व्हीट ग्रास में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रभाव होते हैं जो कि सूजन कम करने में प्रभावी होता है। इस प्रभाव के कारण जोड़ों से संबंधित सूजन और दर्द दोनों को कम किया जा सकता है। यही नहीं, यूरिक एसिड का स्तर बढ़ने पर होने वाली सूजन को कम करने के लिए आप व्हीट ग्रास जूस का सेवन कर सकते हैं। इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि अगर आपको किसी चीज़ की एलर्जी है तो उसके ये राहत आपको दिला सकता है। एलर्जी को कम करने के लिए भी आप व्हीट ग्रास जूस को आप सेवन कर सकते हैं। एक रिसर्च पेपर में लिखा गया था, मैंने पढ़ा था कि व्हीट ग्रास जूस को एलर्जेटिक राइनाइटिस, नाक से होने वाली एलर्जी में असर किया जा सकता है। इसे व्हीट ग्रास में मौजूद क्लोरोफिल को फ़ायदेमंद माना जाता है। साथ ही wheat grass juice M S M sulphur allergy से आपको राहत दिला सकता है। साथ ही ब्लड प्रेशर, अगर आपको ब्लड प्रेशर की समस्या है तो व्हीट ग्रास से ब्लड प्रेशर भी नियंत्रित किया जा सकता है।
ऐसा कहा जाता है कि इसमें मौजूद क्लोरोफिल उच्च रक्तचाप को कम करता है, जिसे कि बीपी रेगुलेट करने का सुरक्षित और प्रभावी तरीका बताया गया है। व्हीट ग्रास जूस को हाई बीपी ही नहीं, दरअसल सामान्य रक्तचाप वाले लोग भी पी सकते हैं। ऐसे मैं आपको बता दूं कि उच्च स्तर को कम करने के साथ ही ये बीपी को सामान्य बनाए रखने के लिए भी जाना जाता है। बालों के लिए व्हीट ग्रास का उपयोग बालों के लिए भी फ़ायदेमंद साबित होता है। इसमें मौजूद प्रोटीन शरीर में जाकर एमिनो एसिड का रूप में टूटता है। ये एमिनो एसिड बालों के को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। साथ ही इसमें जिंक भी होता है जो बालों को पोषण देता है। यही नहीं, व्हीट ग्रास जूस बालों को सफ़ेद होने से भी बचाता है। तो दोस्तों, अब मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप व्हीट ग्रास जूस का उपयोग किस प्रकार से कर सकते हैं। तो व्हीट ग्रास जूस को ऐसे ही सामान्य तरीके से आप पी सकते हैं। कुछ लोगों को व्हीट ग्रास जूस का स्वाद पसंद नहीं होता तो शहद मिला करके वो पीते हैं। नींबू और थोड़ा सा चाट मसाला डाल करके भी आप व्हीट ग्रास जूस का सेवन कर सकते हैं। व्हीट ग्रास जूस को फ्रूट जूस के साथ भी आप मिला करके मिक्स करके पी सकते हैं। इसे फेक फेस पैक्स में मिक्स करके आप त्वचा पर भी लगा सकते हैं। व्हीट ग्रास जूस को सुबह खाली पेट पीना सबसे ज़्यादा बेहतर माना जाता है, तो आपको दिन में एक बार कम से कम इसका सेवन करना चाहिए। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। इस।